चलिए अब हम लोग भारम भरने के तरीके के उपर चर्चा करते हैं यहाँ पर सबसे उपर पहले वीडियो का नाम लिखना है यहाँ पर वव विशय आएगा जिसके बारे में हम समू के लोगों को वीडियो दिखा रहे हैं जैसे हमारी आज की वीडियो का विशय है श्री विधी से गेहु की रोपाई क्योंकि इससे हम लोगों को ये जानकारी दे रहे हैं कि श्री विधी से गेहु की रोपाई कैसे की जाए अच्छी फसल के लिए समझे समझ गए दीदी अब पूरी तरीके से समझ गए अब इससे नीचे वाली जगा पर मध्यस्त का नाम भरना है मध्यस्त का मतलब वहाँ व्यक्ति जो सम्हू के लोगों को वीडियो की सारी बाते समझा रहा है कैसे दीदी आज आप सबको ये वीडियो दिखा रही है तो यहाँ पर आपका नाम आएगा है ना हाँ बिल्कुल सही यहाँ पर उसी व्यक्ति का नाम आएगा अब यहाँ पर देखिए यहाँ लिखा हुआ है शुरू समय जिस समय भी वीडियो शुरू हो रहा है सुबह तो पहर या शाम उसके आगे निशान लगाना है अब यहाँ देखिए यहाँ पर हम वो तारीग भरेंगे जब हम समय के लोगों को वीडियो दिखा रहें अब यहाँ बहुत जरूरी भाग है आप लोग ध्यान से देखिए यहां पर हम उन दो समुहों का नाम लिखेंगे जिन्हें हम यह वीडियो दिखा रहे हैं मतलब दिदी हम कई समुहों को भी एक साथ वीडियो दिखा सकते हैं हाँ हाँ बिल्कुल तो हम यहां अभी अपने दोनु समुहों का नाम लिखते दे अब इस तरफ देखिए, यहाँ पर हमें स्थान की जानकारी भनी है तो सबसे पहले ग्राम संगठन का नाम, जिसके अंदर हमारे ये समू आते हैं ठीक है दीदी दीदी, इसके बाद गाओ का नाम है, यानि जहाँ ये वीडियो दिखाई जा रही है, उस गाओ का नाम है ना? हाँ, बिल्कुल सही, यहाँ पर उस गाओ का नाम आएगा जहाँ हम ये वीडियो दिखा रहे हैं अब यहाँ पर जहां भी जानकारी के लिए वीडियो दिखाया जा रहा है हम उस ब्लॉग का नाम लिखेंगे इसके बाद यहां हम उस जिले का नाम लिखेंगे जहां वीडियो दिखाई जा रही है अच्छा तो अब सिर्फ समुह के लोगों की जानकारी रह गई है जिसके लिए भारम की बाई तरफ जगा दी गई है समय बचाने के लिए हमें काम कर सकते हैं हम उन लोगों के आने से पहले उनकी जानकारी यहां भर देते हैं और वीडियो दिखाने के बाद उनके हस्ताक्षर ले लेंगे ठीक है? हाँ ठीक है दीदी लेकिन ये सदस्य का नाम तो हो जाएगा और सदस्य के पती और पिता का भी नाम हो जाएगा लेकिन ये समूह क्रम क्या है? अच्छा ये देखिए यहां हमने समूह एक और दो के नाम लिखे थे ना तो वहीं जो सदस्य समूह एक से है समूह क्रम में उनके आगे एक लिखना है और जो सदस्य सम्हू 2 से हैं, उनके आगे सम्हू क्रम में 2 लिखना है ठीक, समझ गई दीदी, समझ गई लेकिन कई बार ऐसा होता है कि लोग जल्दबाजी में दोनु सम्हू के लोगों की जानकारी मिला देते हैं इसलिए हम यहां पहले पन्ने पर सम्हू 1 के लोगों की जानकारी लिखते हैं और पीछे की तरफ सम्हू 2 के लोगों के बारे में लिखते हैं जैसे ये देखिए, हम पहले सम्हू 1 के लोगों की जानकारी लिखते हैं और उनके आगे सम्हु क्रम संख्या में एक लिख देते हैं फारम भरने में बहुत ध्यान रखेगा कि कोई गलती ना हो अगर फारम सही से नहीं भरा होगा तो मान दे नहीं मिलेगा इसलिए फारम ठीक से भरिएगा ठीक है? जी दी बिल्कुल ध्यान से भरेंगे भारम यारपी दी यारपी दी खुम लोग आगा है पढ़नाम पढ़नाम आगे आप लोग आईये आईये पिछली बार हमने आप सबको गेहूं के बीज उपचार विधी इसके बारे में वीडियो दिखाई थी आप सबको अच्छे से समझाया था ना? हाँ दिदी अच्छा तो अब आप ये बताईए कि गेहूं के बीज उपचार विधी में हमें किन-किन चीजों का इस्तिमाल करना चाहिए आप में से कौन बताएगा? आप बताईए गेहूं के बीज उपचारन के लिए गूर, केचुवा खाद, वेवेश्टिंग पाउडर, गौ मुत्र और हल्का गुन-गुना पानी चाहिए बिल्कुल सही और इसे कितनी देर के लिए घोल में रखना चाहिए? आठ गंटे के लिए क्या बात है, इसका मतलब आप सबको वीडियो अच्छे से समझ आ गया था, है ना? हाँ दिवीर चलिए, अब वीडियो देखने के लिए हम पर्दा लगाकर अंधिरा कर लेते अच्छा, तो अब जैसा कि आप सबको पता है कि आज हम यहाँ पर श्री विधी से गेहूं की रोपाई का वीडियो देखेंगे और उससे सीखेंगे, साथ ही लोगों को बताएंगे भी, तो अब वीडियो चालू करें? हाँ दिदी देखो दिदी, एकरे बारे में यहाँ के बत लएली है कि चारो कोना बराबर होबे का चाहिए, ठीक है दूदाना यहाँ रोकाता है, दूदाना यहाँ और दूदा यहाँ और दूदाना यहाँ तो अभी तक आपने वीडियो से जो भी कुछ सीखा, उसमें अगर आपको कुछ नहीं समझ में आया हो, तो आप पूछिए हाँ दिदी, हम कुछ पूछना चाहते हैं हाँ पूछिए आठ इंच पर दूरी गेहुं को जो लगाते हैं, तो उससे हमको क्यों लगाएं, क्या फाइदा हो बहुत अच्छा सवाल पूछा है आपने, कई बार ऐसा होता है कि लोगों को इसके बारे में सही जानकारी नहीं होती है और इसी लिए वो इस विधी का इस्तिमार ठीक से नहीं कर पाते हैं बात ये है कि गेहुं को आठ आठ इंच की दूरी पर लगाने से पौधों को सही पोशन मिलता है जैसे धूब, जमीन से खाथ और पानी और जब सब कुछ पूरी मात्रा में मिलेगा तो फसल भी अच्छी रहेगी अब समझ गए ना आप लोग हादी दी चलिए अब आगी की वीडियो देखते है हम रोत के बतला देखे अब हम जाई छी हाँ तो अब आप लोगों को समझ में आ गया ना कि श्री वीधी से गेहूं की रोपाई कितनी आसान और फाइदे मन्ध है हाँ दीदी सब समझ में आ गया हम लोग के है और इस वीधी में जो भी आती आवश्यक बाते हैं उनका ध्यान रखिएगा नहीं तो फसल में मन चाही उपज नहीं मिलेगी अरे हाँ आप लोगों मैंसे दोनों समुहों के सदस से एक-एक करके आगया आएंगे आपके हस्ताक्षर लेने पढ़ना में अच्छा पढ़ना में अच्छा पढ़ना में हाँ तो अब समझ गए न आप लोग कि फारम कैसे भरना है हाँ दीदी बिलकुल समझ गए लेकिन अभी कुछ जगा तो जानकारी भरनी है फारम में ये देखें हाँ ये जो जगर बाकी रह गई है इसे वीडियो देखने के बात भरना होता है जैसे ये सदस्य की जानकारी के नीचे वाला स्थान वीडियो समझने में समस्या है यहाँ पर हम वो सवाल और परिशानिया भरेंगे जो समझ के सदस्यों ने पूछी है वीडियो देखते समय जैसे दीदी एक सदस्य ने पूछा था कि आठाट इंच की दूरी पर केहू लगाना क्यों जरूरी है वही ना हाँ बिलकुल सही वही सवाल और परिशानिया यहाँ पर लिख देनी है हर एक उपस्थित सदस्य के हस्ताक्षर लेना बहुत जरूरी है समझ गए ना आप लोग हाँ ठीक तरीके से समझ गए